Hello guys, welcome to my channel. My name is Ruchi Pundora और आज आपको मैं पढ़ाऊंगी Class 10th की maths की NCERT। तो हम पढ़ते आ रहे थे चैप्टर नंबर 15 Probability. इसमें हम पढ़ रहे थे एक्सरसाइज 15.1। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 15.1 का थर्टींथ क्वेश्चन। इससे के पहले के क्वेश्चन मैं करा चुकी हूँ सारे, अगर आपको देखने हैं तो मैंने इस चैप्टर की एक Playlist बना रखी है, आपको वो क्वेश्चंस वहाँ मिल जाएंगे और उस Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बिना किसी तरीके इस वीडियो को शुरू करते हैं और बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। सो क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है? A die is thrown once, find the probability of getting first a prime number, second a number lying between 2 and 6, third an odd number. So question में ये कहा गया है a die is thrown once, एक डाई को थ्रो किया गया है एक बार, सिर्फ एक बार। डाई आपको पता होगा, सबने देखा होगा, लूडो खेलते हैं तो यहाँ पे वन लिखा होता है, टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे करके, ठीक है। उसने कुछ हमें इवेंट्स दिए हुए हैं और बोला है इनकी Probability बताओ, ठीक है। तो हम वन बाय वन सबकी Probability निकालेंगे। Probability निकालने से पहले जो हमें पता है हम पहले वो लिख देते हैं। देखो देखो अगर आप एक डाई को थ्रो करोगे, ठीक है, आपने उसको थ्रो किया तो क्या क्या आउटकम्स आ सकते हैं? या तो वन आएगा, ठीक है, या तो टू आएगा, या तो थ्री आएगा, या तो फोर आएगा, या तो फाइव आएगा, या तो सिक्स आएगा, इनके अलावा कुछ नहीं आएगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे टोटल आउटकम्स कितने हो गए? One two three four five six. Total outcomes हमारे सिक्स हो गए। अब देखो हम Probability निकालेंगे फर्स्ट इवेंट की। हमें किसकी निकालने के लिए बोला है Probability? प्राइम नंबर आने की। फॉर्मूला आप सबको पता है यहाँ पे क्या आएगा, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स और डिनोमिनेटर में आ जाएगा टोटल आउटकम्स। अब देखो न्यूमरेटर में क्या पूछा गया है, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स। तो फेवरेबल आउटकम्स क्या है, हमें प्राइम नंबर चाहिए, ठीक है। तो जब हम एक डाई को थ्रो करते हैं तो कौन कौन से प्राइम नंबर आते हैं? तो देखो प्राइम नंबर जानने के लिए हमें पहले ये पता होना चाहिए कि प्राइम नंबर होते क्या हैं। तो बेसिकली प्राइम नंबर क्या होते हैं, वन से बड़े होते हैं और ऐसे नंबर होते हैं जो अपने आप से ही डिवाइड होते हैं या फिर वन से होते हैं। तो देखो वन से बड़ा होता है तो वन तो आएगा नहीं, ठीक है। क्या टू प्राइम नंबर है? हाँ, टू किसी और से डिवाइड नहीं होता, ठीक है। तो एक ये हो गया।
थ्री प्राइम नंबर है, हाँ, ये भी सिर्फ अपने आप से डिवाइड होता है और वन से होता है। फोर प्राइम नंबर है, नहीं, ये टू से डिवाइड हो जाता है। फाइव प्राइम नंबर है, हाँ, फाइव सिर्फ अपने आप से डिवाइड होता है, वन से होता है। क्या सिक्स प्राइम नंबर है? नहीं, सिक्स टू से डिवाइड हो जाता है। तो प्राइम नंबर कौन कौन आया? टू, थ्री और फाइव। तो न्यूमरेटर में यहाँ लिख देंगे। तो न्यूमरेटर में हमारे प्राइम नंबर कौन कौन से आ गए? टू, थ्री, फाइव। और डिनोमिनेटर में आ जाएगा टोटल आउटकम्स। अब देखो प्राइम नंबर कितने टोटल? तीन, तो यहाँ लिख दिया तीन। और टोटल आउटकम्स हमने कितने निकाले थे? सिक्स। अब इसे क्या करेंगे? सिंप्लीफाई कर देंगे। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। तो सिंप्लीफाई करने के बाद क्या आ गया? वन अपॉन टू। तो जब भी हम एक डाई को थ्रो करेंगे तो प्राइम नंबर आने की Probability कितनी होगी? वन अपॉन टू। अब देखो हम सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। मैं इसको रब कर देती हूँ फर्स्ट पार्ट को। तो देखो यहाँ पे मैंने सेकंड पार्ट लिख दिया है। हमें क्या बोला है सेकंड पार्ट में? Probability फाइंड करो किसकी? A number lying between two and six. तो हमें उन नंबर की Probability निकालनी है जो टू और सिक्स के बीच में आते हैं। ठीक है, तो यहाँ मैंने फॉर्मूला पहले से ही लिख दिया है, number of favourable outcomes upon total outcomes. अब हम क्या करेंगे, इसमें वैल्यू पुट करेंगे। न्यूमरेटर में हमें लिखना है नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स। तो फेवरेबल आउटकम्स कौन कौन से हैं? टू और सिक्स के बीच में कौन कौन आता है? थ्री, फोर एंड फाइव। तो टोटल काउंट कितना हो गया? वन, टू, थ्री। तो तीन नंबर आते हैं टू एंड सिक्स के बीच में। ठीक है, तो ये थ्री आ जाएगा यहाँ पे। और टोटल आउटकम्स क्या हैं? सिक्स हैं, तो यहाँ लिख देंगे। अब काटा पिटी करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये आ गया वन अपॉन टू। तो जब भी हम एक डाई को थ्रो करते हैं तो Probability की जो नंबर है वो टू और सिक्स के बीच में आए वो कितनी है? वन अपॉन टू। ठीक है, ये था हमारा सेकंड पार्ट। अब हम बढ़ते हैं थर्ड पार्ट की तरफ। देखो थर्ड पार्ट में हमें Probability ऑड नंबर की निकालनी है, तो यहाँ लिख देंगे एन ऑड नंबर। तो थर्ड पार्ट में हमें Probability निकालनी है ऑड नंबर की। ठीक है, अब देखो न्यूमरेटर में क्या आएगा? नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स। तो फेवरेबल आउटकम्स कौन से होंगे? ऑड नंबर होंगे। ठीक है, ऑड नंबर्स होंगे। अब कौन कौन से ऑड नंबर्स होंगे? देखो, जब भी हम एक डाई को थ्रो करते हैं तो यही छः नंबर आते हैं और इनमें से ऑड नंबर कौन कौन से हैं? देखो ऑड नंबर वो होते हैं जो टू की टेबल में नहीं आते, ठीक है? तो वन नहीं आता, थ्री नहीं आता, फाइव नहीं आता, तो ऑड नंबर कौन कौन से हो गए हमारे? वन, थ्री और फाइव। और डिनोमिनेटर में हमारा क्या आएगा? Total outcomes. Odd number total कितने हैं? तीन है। और टोटल आउटकम्स हमारा क्या है? सिक्स है। अब देखो कैंसिल आउट करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो आ गया वन अपॉन टू। तो जब भी हम एक डाई को थ्रो करेंगे तो Probability कितनी है कि ऑड नंबर ही आए? वन अपॉन टू। तो इसका हमने थर्ड पार्ट भी कंप्लीट कर दिया है। देखो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल था, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ें हमें पता होनी चाहिए थी। क्या क्या पता होनी चाहिए थी? कि एक डाई में कौन कौन से आउटकम्स आते हैं, one two three four five six, ठीक है। वहाँ से हमने टोटल आउटकम्स निकाल दिया। हमें प्राइम नंबर पता होना चाहिए कि प्राइम नंबर क्या होता है, ठीक है। हमें ऑड नंबर, ऑड नंबर क्या होता है वो पता होना चाहिए। और मेन थिंग आपको Probability का फॉर्मूला पता होना चाहिए, वो क्या होता है? Number of favourable outcomes upon total outcomes. तो इस क्वेश्चन में इतना ही था। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। Thanks for watching.